नमस्कार, मैं सलोनी सरीन और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम बात करते हैं आज यानी सात नवंबर की तारीख में इतिहास के पन्नों में क्या कुछ नया हुआ, क्या कुछ खास घटा जिसने आज के वर्तमान को बदला और आगे का भी भविष्य बदल रहा है। सात नवंबर की तारीख इतिहास के पन्नों में भारत के एक महान वैज्ञानिक के जन्मदिन के तौर पर दर्ज है। विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एशिया के पहले वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन का जन्म सात नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को तमिलनाडु में हुआ था। प्रकाश परिवर्तन के क्षेत्र में उनकी खोज के लिए उन्हें उन्नीस सौ तीस में भौतिक शास्त्र के नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। सी वी रमन ने जिस समय अपनी ये अद्भुत खोज की वह आज़ादी से पहले की कठिनाइयों से भरा दौर था और प्रयोग करने के लिए आधुनिक यंत्रों और प्रयोगशाला का नितांत अभाव था। लेकिन तमाम मुश्किलों के बावजूद विज्ञान के प्रति रमन का रुझान उन्हें विश्व के शीर्ष सम्मान तक ले गया। इस घटना के अलावा भी कुछ अहम घटनाएं घटी हैं आज की तारीख में, आइए उन पर भी एक नजर डालते हैं। सात नवंबर अठारह सौ अट्ठावन अंग्रेजों के खिलाफ लोहा लेने वाले महान स्वतंत्रता सेनानी विपिन चंद्र पाल का जन्म। सात नवंबर अठारह सौ बासठ अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर का निधन। सात नवंबर अठारह सौ अट्ठावन रेडियो की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित मैरी क्यूरी का जन्म। सात नवंबर उन्नीस सौ छियानवे नासा ने मंगल ग्रह का लंबे समय तक अध्ययन करने के लिए रोबोटिक अंतरिक्ष यान मार्स ग्लोबल को अंतरिक्ष में भेजा। सात नवंबर दो हज़ार तीन अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने देश में गर्भपात पर रोक संबंधी विधेयक पर हस्ताक्षर किए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऐसी और वीडियोस के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए Sunnice News. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।